hello friends, आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी बहुत ही टेस्टी मोमोज़ की रेसिपी। आज मैं आपको veg momos घर में बनाना सिखाऊँगी कि किस तरह से बहुत ही आसान तरीक़ा से बहुत ही टेस्टी मोमोज़ आप घर में बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी फीलिंग के साथ है। तो उसकी रेसिपी आज मैं आपको साथ शेयर करूँगी। तो आइए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं मोमोज़ बनाना। तो मोमोज़ बनाने के लिए सबसे पहले हमें स्टफिंग बनानी होगी। तो स्टफिंग बनाने के लिए लेंगे कोई पैन या कढ़ाई, इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल को गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे एक चम्मच साबुत जीरा। अब हम इसमें कटी हुई सब्जियां डालेंगे। तो मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटी हुई बीन्स। इसे हम एक मिनट के लिए भून लेंगे। अब इसमें डालेंगे कद्दू क्रश की हुई गाजर, कद्दू क्रश किया हुआ पत्ता गोभी, कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। तो हरी मिर्च की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च कम डालें। इसे हमें पाँच से छः मिनट के लिए हाई फ्लेम पर भून लेना है। सब्जियों को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस पाँच मिनट के लिए ही पकाना है। इसके बाद हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है और फिर हम इसमें नमक ऐड करेंगे, क्योंकि अगर आप गरम-गरम सब्जियों में नमक डाल देंगे तो ये पानी छोड़ देगी और जब इसे हम स्टफिंग बनाएंगे तो मोमोज की शेप अच्छी नहीं आएगी और बनाने में भी प्रॉब्लम आएगी। तो अब हम इसमें एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा शिमला मिर्च डाल लेंगे और इसे एक मिनट के लिए भून लेंगे। तो अब ये सब्जियां ऑलमोस्ट पक गई हैं। इसमें हम डालेंगे करीब एक से दो चम्मच सोया सॉस। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब हम इसे किसी बाउल या प्लेट में निकाल लेते हैं और इसमें ऐड करेंगे एक से डेढ़ चम्मच नमक और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, मोमोज़ की स्टफिंग बनकर तैयार है। अब आइए मोमोज़ की कवरिंग बनाने के लिए हम आटा लगा लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ एक कप मैदा लिया है। इसमें हम डालेंगे आधी चम्मच नमक, साथ ही इसमें एक से दो चम्मच तेल डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसमें धीरे-धीरे पानी डालकर हम इसका एक हल्का सा सख्त आटा लगाएंगे। आटा हमें बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना है, हल्का सा टाइट ही लगाना है, तभी हमारी मोमोज की शेप अच्छी आएगी।
इसे हम इस तरह से चिकना कर लेंगे। इसे ढक कर 10 मिनट के लिए साइड में रख देते हैं ताकि हमारा आटा सेट हो जाए। तो 10 मिनट हो चुका है, हमारा आटा भी सेट हो गया है। वापस से एक बार नीट करेंगे इस तरह से। इसके बाद हम इसके छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे। इसमें से एक बॉल्स को लेंगे और थोड़ा सा मैदा लगाकर इसकी छोटी सी पूरी बेल लेंगे। ध्यान रहे कि इसकी जो लेयर है वो बहुत ज़्यादा मोटी नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ सिर्फ मैदा का ही टेस्ट आएगा मोमोज़ में। और फिर इसके बीच में हम स्टफिंग डाल देंगे और स्टफिंग आप अपने मर्ज़ी से कम या ज़्यादा करें। तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच स्टफिंग डाला है। मोमोज़ में स्टफिंग जितना ज़्यादा रहेगा टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। अब इसे पानी से इसके किनारे को सील करेंगे। तो पहले पानी लगा दे चारों तरफ। अब देखिए मैं आपको शेप नंबर वन दिखा रही हूँ। इसके लिए आपको इस तरह से प्लेट लगानी है, इसमें थोड़ा सा घुमाते जाना है। तो ये मैं आपको क्लासिक शेप दिखा रही हूँ, यानी कि मोदक की जो शेप होती है सेम वैसा ही। कुछ इस तरह से आपको इसे प्रेस कर देना है और पिंच कर देना है। तो देखिए ये मोमोज़ बनकर तैयार है। अब सेकंड शेप देख लेते हैं। इसके लिए देखिए अगेन हम स्टफिंग फिल करेंगे और अब हम जैसे गुजिया बनाते हैं सेम वैसे ही शेप बनाएंगे। इसके बाद हम हल्का सा पानी लगाएंगे और इसे इस तरह से पिंच कर देंगे, प्रेस कर देंगे। अब मैं आपको एक शेप और दिखा देती हूँ। इसमें भी हम इस तरह से स्टफिंग फिल करेंगे जैसे हमने पहला मोमोज़ बनाया था, ठीक उसी प्रोसेस से। ठीक उसी प्रोसेस से हम इसे आधा फोल्ड करेंगे। तो ऐसे तीन चार प्लेट राइट साइड से बनाएंगे, तीन चार प्लेट्स लेफ़्ट साइड से, और फिर एंड में इसे ऐसे बंद कर दें। इसे बनाना उसे भी आसान है। तो यहाँ पर मैंने सारे मोमोज़ बना लिए हैं। अब हम चलते हैं इन्हें स्टीम करने के लिए। तो यहाँ पर ये पानी उबलना शुरू हो गया है और मोमोज स्टैंड को हम इसके ऊपर रख दे देंगे। अब हम इसमें मोमोज़ डाल देंगे। सारे मोमोज़ को अलग-अलग रखें, नहीं तो ये स्टीम होने के बाद एक दूसरे से चिपक जाएंगे। तो सारे मोमोज़ रख दिया है मैंने और ढक्कन लगाकर इसे 10 मिनट के लिए
मीडियम टू हाई फ्लेम पर स्टीम होने के लिए छोड़ देंगे।
दस मिनट बाद इसका ढक्कन हटाएँ और यहाँ पर ये मोमोज़ जो है वो अच्छी तरह से पक गया है। तो मैं इसको सर्व कर रही हूँ मोमोज़ की चटनी के साथ। ये मोमोज़ बाहर से बहुत ही सॉफ्ट है और अंदर से बहुत ही जूसी। और इसको आप इंजॉय करें मोमोज़ वाली लाल चटनी के साथ। मोमोज़ की चटनी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है, आप चाहे तो वहाँ जाकर देख सकते हैं। आप भी इस रेसिपी को घर में ज़रूर ट्राई करें और बनाने के बाद फीडबैक ज़रूर शेयर करें। आई होप आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you.